पहला क्वेश्चन कह रहा है कि स्टॉप लाइन से क्या मतलब है? स्टॉप लाइन जो है सड़क पे दिया होता है, इसका जो है मतलब क्या होता है, इसका अर्थ क्या होता है? सड़क जक्स, जंक्शन या पैदल यात्री क्रॉसिंग के लिए के दृष्टिकोण पर जो है सफ़ेद या पीले रंग का एक पंक्ति दिया होता है। क्या दिया रहता है? तो पैदल यात्री या क्रॉसिंग के लिए दृष्टिकोण से जो है सफ़ेद या पीले रंग का जो है एक, आप देख रही, देखते हुए इस तरह का जो है पट्टी दिया रहता है सड़क पर। तो आपको इस तरह से स्टॉप लाइन से जो है यही मतलब है कि आपको क्रॉसिंग के लिए जो है सफ़ेद या पीला पट्टी दिया रहता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, वाहन के इंजन को शुरू करने से पहले क्या करना चाहिए? अगला, अगर आप कोई गाड़ी चला रहे हैं, जीप चला रहे हैं, कार चला रहे हैं या बस चला रहे हैं, कोई भी वाहन चला रहे हैं, तो उससे पहले आपको इंजन शुरू करने से पहले क्या करना चाहिए? रेडिएटर, रेडिएटर जो होता है, क्या होता है? रेडिएटर में जो है जल का स्तर और इंजन में जो है, इंजन में तेल का स्तर दोनों को जांच लेना चाहिए। उसके बाद जो आपको गाड़ी का इंजन शुरू करना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, इंटरव्यू में अक्सर वन लाइनर टाइप से क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपको वन लाइनर टाइप से क्वेश्चन दे देगा, ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा, तो इस बात का आपको ध्यान रखिएगा और आपसे पूछ लेगा कि इसका जो है आंसर क्या होगा। तो अगला क्वेश्चन इसी क्रम में देखते हैं कि मोटरसाइकिल का अधिकतम स्वीकार्य गति क्या है। आप, आप बोलिएगा कि मोटरसाइकिल वाले क्वेश्चन का है पूछ रहे हैं, तो अक्सर आपसे पूछ सकता है कि आपका मोटरसाइकिल का अधिकतम स्वीकार्य गति क्या है। तो मोटरसाइकिल का अधिकतम स्वीकार्य गति जो है पचास किलोमीटर प्रति घंटा है। क्या है? पचास किलोमीटर प्रति घंटा है मोटरसाइकिल का अधिकतम गति। अगला क्वेश्चन देखते हैं, शैक्षणिक संस्थान के निकट एक मोटर कार की अधिकतम स्वीकार्य गति क्या है। मान लीजिए आपका वाहन जो है एक शैक्षणिक संस्थान से होकर गुजर रहा है, तो वहाँ पर आपका जो है गति क्या होना चाहिए वाहन का, आपका वहाँ पर वाहन का गति होना चाहिए पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा। कितना होना चाहिए? पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा गति होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जब लॉबी लोड हो जाती है तो क्या करना चाहिए? लॉबी लोड हो जाए तो क्या करना चाहिए? भार दोनों पक्षों पर प्रोजेक्ट नहीं होनी चाहिए। क्या करना चाहिए? भार को जो है दोनों पक्षों पे जो है पर जो है प्रोजेक्ट नहीं होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, टोबिंग और टोवेल वाहनों के बीच की अधिकतम दूरी की अनुमति है। क्या है इसका अनुमति? तो इसमें जो है टोबिंग और टोवेल दोनों वाहनों के बीच की दूरी पाँच किलोमीटर, पाँच सॉरी पाँच मीटर होना चाहिए। कितना होना चाहिए? पाँच मीटर दोनों वाहनों की टोविल, टोबिंग और टोवेल वाहनों के बीच की अधिकतम दूरी जो कितना होना चाहिए? पाँच, पाँच मीटर होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसी अन्य वाहन को चलाने वाले वाहनों के लिए अधिकतम गति अनुमानित है। किसी अन्य वाहन को चलाने वाले के लिए अधिकतम गति कितना अनुमानित है? तो अधिकतम गति जो है दोस्तों 24 किलोमीटर अनुमानित है। कितना? 24 किलोमीटर प्रति घंटा अनुमानित है। किसी अन्य वाहन को चलाने वाले वाहनों की अधिकतम गति का अनुमानित जो कितना है? तो अनुमानित गति जो है 24 किलोमीटर प्रति घंटा है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अधिकतम स्वीकार्य स्वीकार्य वजन जिसे मालगाड़ी पर किया जा सकता है। अधिकतम वजन जो है कितना होना चाहिए जो मालगाड़ी पर ढो सकते हैं? तो इसका आंसर होगा अनुमति के अनुसार अनुमत। क्या होगा इसका आंसर? अनुमति के अनुसार अनुमत होना इसका जो है आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि हल्के मोटर वाहन की अधिकतम स्वीकार्य गति। हल्के मोटर वाहन है जिसको एलएमवी कहते हैं, इसको एलएमवी लाइट मोटर व्हीकल कहते हैं। इसका जो है अनुमानित गति क्या है? तो अक्सर इस वाहन पे जो है हल्के वाहन पे जो है अनुमानित गति क्या होता है नहीं लिखा होता है। तो इसमें जो है इसका जो है अपने लिमिट से चलाना चाहिए कि आप जो है गाड़ी हल्के वाहन चला रहे हैं तो आपका जो है अधिकतम अनु, अनुमानित गति जो है आपको कोई इसका सीमा नहीं दिया हुआ है, आप अपने अनुसार इसको चला सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। मोटर वाहन अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी की धारा 112 के अनुसार क्या नियम है? मोटर वाहन अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी के की धारा 112 के अनुसार क्या नियम है? स्पीड सीमा को पार नहीं किया जा सकता। क्या नहीं किया जा सकता है? स्पीड सीमा को पार नहीं किया जा सकता। क्या नहीं किया जा सकता है? स्पीड सीमा को जो है पार नहीं किया जा सकता है। दोस्तों अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा तथा अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। आप हमारे Telegram चैनल से भी जुड़ सकते हैं। Sarkari Job Khabar क्या है Telegram का चैनल का नाम है सरकारी Sarkari Job Khabar Telegram channel से भी जुड़ सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना है दोस्तों। और यह वीडियो आपको अच्छा लगे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा तथा एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।